Welcome back, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल AMU CLASSES के TGT PGT कला के आज के इस वीडियो में। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम ले रहे हैं राजस्थानी चित्रकला भाग दो के पार्ट। भाग एक में कुछ क्वेश्चन मैंने राजस्थानी शैली से दिया था, जिसे आप लोगों ने बहुत सारा पसंद किया है और कमेंट भी था कि सर इसका और भी पार्ट दीजिएगा। तो आज भाग भाग दो के रूप में मैं जो है देने जा रहा हूँ राजस्थानी शैली से कुछ और बेहतरीन क्वेश्चन। यकीन करता हूं कि आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। और चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो फॉलो करके चैनल को subscribe कर लीजिए ताकि बेल आइकन के साथ नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और सी टेट की और यूपी टेट का जो आ गया है वो एक तारीख से आपको वीडियो मिलना शुरू हो जाएगा। और ये वीडियो आपको आठ बजे डेली मिलता रहेगा। और वो वीडियो आपको, ये वीडियो मित्रों आपको आठ बजे डेली मिलेगा और वो वीडियो आपको नौ बजे जो है रात में डेली मिलेगा। तो दोनों का शेड्यूल अलग अलग है, ये कला का है और ये सी टेट का, यूपी टेट का है। तो चलिए इन्हीं बातों के साथ आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन पूछ रहा है, भित्ति चित्रों के लिए कहाँ की चित्रशाला प्रसिद्ध है? नाथद्वार की, बूंदी की, कोटा की या देवगढ़ की? तो भित्ति चित्रों के लिए जहाँ की चित्रशाला प्रसिद्ध है मित्रों, उस जगह का आपका नाम है बूंदी। ठीक है, बूंदी की चित्रशाला भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न देखिएगा, पूछ रहा है आपसे, मेवाड़ स्कूल से संबंधित शैली है? देवगढ़ शैली, नाथद्वार शैली, उदयपुर शैली या उपर्युक्त सभी? तो मेवाड़ स्कूल से संबंध रखने वाली शैली इनमें से कौन सी है? तो वो है आपकी उपर्युक्त सभी। ये तीनों शैलियाँ जो हैं मेवाड़ शैली से संबंध रखने वाली शैली की कैटेगरी में आती हैं। ठीक है मित्रों, चलिए आगे बढ़ते हैं। और अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि नीड़ का चितेरा कहा जाता है। नीड़ का चितेरा किसे कहा जाता है? परमानंद चोयल को। देखिएगा गोयल नहीं है ये, ये चोयल है, चोयल। ठीक है, कृपाल सिंह शेखावत को, सौभागमल गलहोत को या प्रोफेसर चिन्मय मेहता को। तो किसे कहा जाता है नीड़ का चितेरा? तो मित्रों नीड़ का चितेरा जो है वो आपको सौभागमल गलहोत को कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका, शेखावटी क्षेत्र के भित्ति चित्रण में किस प्रकार रंग की प्रधानता है? यानी शेखावटी क्षेत्र के भित्ति चित्र में किस रंग की प्रधानता है? कत्थई रंग की, गुलाबी रंग की, नीले रंग की या उपर्युक्त सभी की? तो शेखावटी क्षेत्र में जिस रंग भित्ति चित्र की प्रधानता रही है उसे हम कहते हैं, यानी उसे हम जानते हैं इन सभी के रूप में, कत्थई, गुलाबी और नीलो तीनों रूप में हम इसे जानते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, आपसे पूछ रहा है, भीति चित्रण की प्रमुख विधियां, विधि या विधियां जो भी कह लीजिए है, फ्रेस्को ब्रूनो, फ्रेस्को सेस्को, साधारण भित्ति चित्रण या उपर्युक्त सभी। तो भित्ति चित्रण की विधि में कौन कौन सी विधि इनमें से आती है? तो सभी विधियां ये भित्ति चित्रण की है, फ्रेस्को बिनो, फ्रेस्को सिस्को और एक साधारण भित्ति चित्रण भी उसी विधि में आती है। अगला है आपका, ताजी पलस्तर की हुई नम भित्ति पर किया गया चित्रण क्या कहलाता है? यानी ताज़ा पलस्तर की हुई नम भित्ति चित्र पर जो चित्रण किया जाता है उसे हम किस नाम से जानते हैं? फ्रेस्को बुनो के, फ्रेस्को सेस्को के, साधारण भित्ति चित्रण के या उपर्युक्त सभी के। तो ताजी प्लस्तर पर नम भित्ति चित्र से जो चित्रकारी की जाती है उसको हम कहते हैं मित्रों फ्रेस्को बुनो। क्या कहते हैं? फ्रेस्को बुनो कहते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, भैंसों के चितेरे के रूप में विख्यात हैं परमानंद चोयल, देवकीनंद शर्मा, रामगोपाल विजयवर्गीय, निहाल चंद। तो भैंसों के चितेरों के रूप में हम जानते हैं परमानंद चोयल को। किसे जानते हैं? परमानंद चोयल को। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका, देखिएगा थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं तब देखिए। अगला प्रश्न पूछ रहा है मित्रों, भारतीय पारंपरिक कला के युग पुरुष को ब्लू पॉटरी के पर्याय के रूप में विख्यात व्यक्तित्व है। यानी व्यक्तित्व मतलब वो कौन सा व्यक्ति है जो भारतीय पारंपरिक कला के युग पुरुष के ब्लू पॉटरी के पर्याय के रूप में विख्यात है? कृपाल सिंह शेखावत हैं, ज्योति स्वरूपम हैं, कमल चंद्र हैं या रामगोपाल विजयवर्गीय हैं। तो मित्रों वो हैं आपके कृपाल सिंह शेखावत। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, असंगत युग्म छाटिए। हीरानंद सुपासनः चिन्मय, साहिबदीन रागमाला, मनोहर व साहिबदीन आर्ष रामायण, और इनमें से कोई नहीं पूछ रहा है। तो पूछ रहा है असंगत छाटना है, तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई जो है युग्म जो है असंगत नहीं है, इन तीनों, ये तीनों अपनी जगह पे सही हैं, इन्हीं में से कोई नहीं। ठीक है, आगे बढ़िए। अगला प्रश्न फिर से उसी तरह का है, असंगत युग्म छाटिए, यानी इनसे अलग एक छाटिए। धनसार, कल्पसूत्र, जगन्नाथ, बिहारी सतैसा, कमलचंद्र, शावक, प्रतिकर्म, चूड़ी। तो इन तीनों को उन्होंने किया है कि नहीं ये बताना है, या इनमें से कोई नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं, यानी ये भी बिल्कुल सही है, इसमें कोई असंगत नहीं है। ठीक है, अगला है, हड़ हड़ौती स्कूल से संबंधित शैली है।
कोटा शैली, बूंदी शैली, एक और दो दोनों यानी कोटा और बूंदी दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो हड़ौती स्कूल से संबंध जो शैली रखती है उस शैली का नाम है आपका बूंदी और कोटा दोनों, ये दोनों उसी कैटेगरी में आते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, आपसे पूछ रहा है कुमार स्वामी ने राजपूत चित्रकला शैली का वैज्ञानिक विभाजन किस पुस्तक में किया? जो कुमार स्वामी हैं वो राजपूत चित्रकला शैली का वैज्ञानिक विभाजन किया था, उस पुस्तक का नाम क्या है जिसमें किया था? Rajput painting, Rajput painting, Rajputi paintings, Rajput painting, Rajput चित्र या राजपूती चित्रकला। ठीक है, तो मित्रों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाएगा राजपूत पेंटिंग। ठीक है, राजपूत पेंटिंग में कुमार स्वामी ने वैज्ञानिक विभाजन किया था राजपूत चित्रकला शैली का। अगला प्रश्न है आपका, मारवाड़ स्कूल से संबंधित शैली है जोधपुर शैली, बीकानेर शैली, जैसलमेर शैली या उपर्युक्त सभी। तो मारवाड़ स्कूल शैली से जो शैली संबंध रखती है उसे हम जानते हैं उपर्युक्त सभी के रूप में, यानी इन तीनों के रूप में जोधपुर शैली, बीकानेर शैली और जैसलमेर शैली के रूप में भी उसे जानते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, ललित कला अकादमी जयपुर में स्थित है, अकादमी का स्थापना वर्ष क्या है? यानी ललित कला अकादमी जो जयपुर में स्थित है उस अकादमी का स्थापना वर्ष क्या है? 1955, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ उनसठ या 1960। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तावन। ठीक है, आइए अगला प्रश्न है आपका, किसका शासनकाल मेवाड़ शैली का स्वर्ण काल माना जाता है? यानी मेवाड़ शैली का जो स्वर्ण काल है वो कौन से राजा के शासनकाल को कहा गया? महाराणा उदय सिंह के, महाराणा भूपाल सिंह, महाराणा जगत सिंह या महाराणा कुंभा। तो मित्रों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा महाराणा जगत सिंह के काल को मेवाड़ शैली का स्वर्ण काल माना जाता है। ठीक है, शासक के। अगला प्रश्न है आपका, चितेरो री ओवरी यानी तस्वीरा रो कारखानों नामक कला विद्यालय के संस्थापक हैं महाराणा कुंभा, महाराणा जगत सिंह, महाराणा फतेह सिंह, महाराणा राम सिंह। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा दूसरा, महाराणा जगत सिंह है इसके संस्थापक। ठीक है, अगला प्रश्न पूछ रहा है आपसे, मेवाड़ शैली का सबसे प्राचीन चित्र श्रावण प्रतिकर्म चूर्णी का चित्रांकन रावल तेज सिंह के शासनकाल में किसने किया था? यानी मेवाड़ शैली का जो सबसे प्राचीन चित्र है वो है श्रावण प्रतिक्रम चूर्णी और इसका चित्रांकन रावल तेज सिंह के शासनकाल में किया गया था। किसने किया था? निहाल चंद ने, कमल चंद ने, नागरीदास ने या शाहबुद्दीन ने? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा कमल चंद ने। किसने किया था? कमल चंद ने किया था। अगला प्रश्न का जिक्र कर लेते हैं। तो पूछ रहा है आपका अगला प्रश्न, छिपवाई पिछवाई चित्रांकन किस चित्रकला शैली की विशेषता है? चावंड की, कोटा की, नाथद्वार या ओडियार की? तो पिछवाई चित्रांकन जिस चित्रकला शैली का मित्रों विशेषता रही है उसका नाम है आपका नाथद्वार। क्या नाम है? नाथद्वार। अगला प्रश्न है आपका, भारत की मोनालिसा कहा जाने वाला चित्र बड़ी ठड़ी का संबंध किस चित्रकला शैली से है? यानी बनी ठनी को हम भारत की मोनालिसा भी कहते हैं और इसका संबंध जिस चित्र शैली से है उस चित्र शैली का इनमें से क्या नाम है? अलवर, किशनगढ़, अजमेर या देवगढ़? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका किशनगढ़ शैली से बनी ठनी संबंध रखती है, जिसे बनाया था निहाल चंद साहब ने। ठीक है, और इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन मित्रों पूछ रहा है आपसे कि निम्न में से कौन सी शैली बाहरी शैलियों में सबसे कम प्रभावी हुई? यानी इन चारों में से कौन सी शैली जो है बाहर की शैलियों में सबसे कम प्रभावी हुई? जैसलमेर की, अलवर, उदयपुर या जयपुर? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर होता है मित्रों जैसलमेर की शैली बाहरी शैलियों में सबसे कम प्रभावी रही। तो उम्मीद करता हूँ मित्रों कि आज की यह राजस्थानी भाग दो का आज का हमारा बताया गया क्वेश्चन आपको बिल्कुल पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में जो पहली बार जुड़ रहे हैं तैयारी के लिए, और कमेंट करिएगा वीडियो कैसा लगता है आपको मेरा, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको न्यू न्यू मिलते रहे, जो भी कुछ आएंगे वैकेंसी से रिलेटेड किसी भी राज्य के कला से, चाहे जो भी कुछ चेंजिंग होगी वो सब कुछ आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो चलिए मित्रों, इन्हीं बातों के लिए दीजिए इजाज़त, कल फिर मिलते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन क्वेश्चन। तब तक के लिए नमस्कार।